हेलो नमस्कार बंधु, हमारे चैनल में आपका स्वागत। हम आपको बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी देने वाले हैं अतिथि शिक्षकों के नियमितीकरण को लेकर। अतिथि शिक्षक नियमितीकरण की मांग को लेकर धरने पर बैठे और सरकार से मांग कर रहे हैं कि उनका नियमितीकरण किया जाए। नया सत्र प्रारंभ होने वाला, लेकिन अतिथि शिक्षक धरने पर बैठे हैं। तो शासन को भी अतिथि शिक्षकों की बात को मानना चाहिए। नेशनल मीडिया ने बोला है कि शासन को भी अतिथि शिक्षकों की कुछ बातों को मानना जरूर चाहिए, अगर ये मांग कर रहे हैं तो। ठीक है फ्रेंड्स, ये बहुत ही महत्वपूर्ण खबर है। अतिथि शिक्षकों की मांग है नियमितीकरण की। इनका एक ही कहना है कि इनको नियमित किया जाए, नया सत्र प्रारंभ होने वाला है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण खबर है, मैं विस्तार से जानकारी देने वाला हूँ और एक वीडियो भी दिखाने वाला हूँ। आप वीडियो में बने रहे, वीडियो पूरा देखें। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो आप लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ऐसी अपडेट पाने। क्या कहना है मीडिया का, आप वीडियो में बने रहे, वीडियो पूरा जरूर देखें।
में नए शिक्षा सत्र का आगाज हो चुका है, आप तैयारी कर चुके हैं अपने बच्चों को स्कूल भेजने की। इस बीच अतिथि शिक्षक नियमितीकरण की मांग पर धरने पर बैठे। मुद्दा पढ़ाई के बाधित होने का है। सूबे में नया शिक्षा सत्र शुरू होने वाला तो ना तो धर्म पर ना एजुकेशन पर, कम से कम इन पर तो सियासत नहीं होनी चाहिए। लेकिन हमारे देश में हर चीज पर सियासत होती है। अगर मुद्दा शिक्षा से जुड़ा हो तो चिंता और आपकी हमारी बढ़ जाती है। नियमितीकरण की मांग को लेकर धरने पर बैठे अतिथि शिक्षकों की असल समस्या है क्या, जरा इसको डिकोड करते हैं। धरने पर बैठे अतिथि शिक्षकों की ओर से पिछले लंबे वक्त से नियमितीकरण की मांग होती रही। ये अतिथि शिक्षक चाहते हैं कि उन्हें नियमित कर दिया जाए। यही कारण है कि वो लगातार अपनी मांग उठा रहे हैं, इस उम्मीद के साथ कि उनके इस आंदोलन का असर होगा। लेकिन सच ये भी है कि आंदोलन अगर यूँ ही चलता रहा तो इसका सीधा असर बच्चों की पढ़ाई पर पड़ेगा, क्योंकि अब ये पढ़ाई शुरू होने वाली ट्रैक पर ऐसी उम्मीद हम करते हैं। अगर दूसरे पहलू पर गौर करें तो राज्य सरकार इनको नियमित करती है तो सरकार पर अतिरिक्त बोझ जाहिर तौर पर पड़ने वाला। खैर, हम इतना ही कह सकते हैं कि बच्चों की पढ़ाई पर किसी भी सूरत में असर ना पड़े, ये शिक्षकों को भी सोचना चाहिए और निश्चित तौर पर उनकी मांग पर भी सहानुभूतिपूर्वक विचार कर लेना चाहिए वक्त रहते।